Target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती कोर्ट अपडेट की। आज लगभग सुबह के सभी समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई थी कि जो शिक्षकों की पदोन्नति है उस पर रोक लगा दी गई है और ये रोक कोर्ट ने नहीं, सरकार ने खुद ही रोक लगाई है। चूँकि सरकार को पता चल गया था कि विद्यार्थी कोर्ट चले गए हैं और आज इस केस की सुनवाई होनी। बताया जा रहा है कि बारह हजार चार सौ जो साठ है वो तो एक बहाना है, ऐसा कहा जा रहा है, लेकिन मामला यही है कि जो नियमों को ताक में रख करके पदोन्नति की जा रही थी, इसका कई वर्ग विरोध कर रहे थे। छात्र तो लगातार विरोध कर ही रहे थे कि सीधी भर्ती हो, और वहीं पर कुछ शिक्षक भी थे जो इसका विरोध कर रहे थे, जो टीईटी पास शिक्षक थे। और कल के समाचार पत्रों में इसके बारे में जानकारी भी दी गई थी। यहाँ पर देखिए लिखा, बेसिक शिक्षा परिषद प्रताप सिंह बघेल ने आदेश जारी करते हुए 6 जनवरी को पदोन्नति की प्रस्तावित प्रक्रिया और विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया को अग्रिम आदेश तक रोकने का निर्देश दिया है। सचिव की तरफ से कहा गया है कि पदोन्नति और विद्यालय आवंटन के लिए अलग से आदेश जारी होगा। वहीं पर विद्यार्थियों का जो पहला चरण था वो यही था कि किसी तरीके से पदोन्नति रुक जाए, नहीं तो अगर पदोन्नति हो गई तब थोड़ा सा मुश्किल होता है कोर्ट को आदेश देना। लेकिन अब पदोन्नति रुक गई है, अब विद्यार्थियों को समय मिल गया है नियमावली को चैलेंज करने का, और अब विद्यार्थी नियमावली को चैलेंज करेंगे। चैलेंज इस बात को लेकर के करेंगे कि जो कम से कम 50% जो पद हैं जूनियर के वो सीधी भर्ती से भरे जाएं। एक तो ये सीधे से बात करेंगे। दूसरी बात ये कहेंगे कि अगर उत्तर प्रदेश में टीईटी पास शिक्षक नहीं है तो बहुत सारे जो पद हैं वो रिक्त हो जाएंगे। और मैंने एक बार आप लोगों को सूची दिखाई थी एक, जिसमें ज्यादातर जो टीचर थे वो टीईटी पास नहीं थे, और नियमावली में साफ कहा गया है कि अगर पर्याप्त योग्य शिक्षक ना हो पदोन्नति के लिए तो सरकार सीधी भर्ती कर सकती है। ये चीज अभी भी है। तो इस प्रकार से 50% से ज्यादा पद विद्यार्थियों को मिल सकते हैं। वैसे तो सभी विभागों में लगभग 50% प्रमोशन होता है। विद्यार्थी प्रमोशन की बात तो करेंगे कि आधे कम से कम आधे पद प्रमोशन से भरे जाएं, लेकिन जो नियमावली में उपबंध है कि अगर योग्य शिक्षक ना हो तो सरकार पूरे पदों पर सीधी भर्ती कर सकती है। तो नियमावली को चैलेंज करने के लिए जो अखिलेश यादव की टीम है वो याचिका डाल रही है। वो अखिलेश यादव बताएंगे आप लोगों को आगे का कोर्ट अपडेट की जो प्रक्रिया है वो कहाँ तक पहुंची है और कब इस केस की सुनवाई होगी। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा। और अगर आप लोग BED पास हैं तो इस वीडियो को जितने भी BED के ग्रुप हैं सभी ग्रुप में आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करते हैं ताकि विद्यार्थी BED के जागरूक हो सके, कम से कम जहां उनको मौका मिल सकता है वहां मौका मिल सके।
प्रदेश के उन तमाम भाई बहनों का हम तहे दिल से स्वागत, अभिनंदन और वंदन करते हैं, जो सरकार की गलत नीतियों के चलते पूरी तरह से प्रताड़ित हो रहे हैं। आज कहीं ना कहीं सरकार हम लोगों के सामने घुटने टेक रही है और घुटने टेकने के लिए मजबूर भी हो रही है। उत्तर प्रदेश में प्रमोशन के संबंध में जो लेटर जारी हुआ था प्राइमरी के सहायक अध्यापकों का, परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सिक्स टू एट में, सीनियर बेसिक स्कूल में सहायक अध्यापक के पद पर लगभग इकतालीस हज़ार सीट पूरे उत्तर प्रदेश में परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में रिक्त थे और उस पर सरकार गलत तरीके से प्रमोशन कर रही थी। हमारी टीम पूरी तरह से सच्ची ईमानदारी कर्तव्य निष्ठा के साथ लगी और आज कहीं ना कहीं उसका असर देखने को मिल रहा है। सरकार 12,460 भर्ती जो काफ़ी दिनों से माननीय हाई कोर्ट इलाहाबाद की लखनऊ खंडपीठ में मामला चल रहा था, नियुक्ति के संबंध में आदेश जारी हुआ। सरकार केवल 12,460 को बहाना बना रही है, लेकिन जो वाकई में असलियत है वह है गलत तरीके से प्रमोशन के कारण सरकार को अपने ही आदेश पर स्टे लेना पड़ रहा है। और ऐसी दशा में जब लखनऊ खंडपीठ में आज याचिका राहुल पांडे के नाम से जो दाखिल हुई थी, जिस पर आज सुनवाई होनी थी, जैसे ही सरकार को कॉपी रिसीव होती है स्टैंडिंग काउंसिल के माध्यम से सचिव द्वारा 12,400 भर्ती का बयान देते हुए प्रमोशन प्रक्रिया को अगले दिनों तक स्थगित कर दे रही है। इससे यह साफ स्पष्ट हो रहा है सरकार को अपने किए धरे पर विश्वास नहीं है और वह यह जान रही है कि हाँ गलत तरीके से प्रमोशन हो रहा है। आज जब लखनऊ खंडपीठ में यह मामला पूरा चलेगा तो मुझे उम्मीद है कि सरकार यही लेटर जो है ले जा कर के लखनऊ खंडपीठ में लगाएगी कि हम प्रमोशन प्रक्रिया को कुछ दिनों के लिए स्थगित कर देते हैं। मित्रों, उत्तर प्रदेश के सभी BED भाई बहनों से मैं पुनः निवेदन करता हूँ कि यही एक समय है कि हम परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सीधी भर्ती बहाल करवा ले जाएं, क्योंकि यदि हम पूरी सच्ची कर्तव्यनिष्ठा ईमानदारी के साथ लड़ेंगे तो मुझे उम्मीद है जो ये इकतालीस हज़ार वैकेंट पोस्टों पर प्रमोशन चल रहा है, इसी इकतालीस हज़ार भर्ती में, क्षमा करिएगा, इकतालीस हज़ार प्रमोशन में हमको सीधी भर्ती मिलेगी अगर उत्तर प्रदेश का सभी BED भाई बहन जाग गया तो। हमारी याचिका जो बेसिक शिक्षा नियमावली को चैलेंज करने के लिए चल रही है, वो भी मुझे उम्मीद है कि जनवरी के सेकंड वीक में संभवतः बहस के लिए कोर्ट में आ जाए। लेट थोड़ा इसलिए हो रहा है क्योंकि इस समय हाई कोर्ट जो लिस्टिंग का मामला पहले एनआईसी देखती थी, अब वह मामला सीधे हाई कोर्ट स्वयं देखेगी, जिसकी वजह से जो मुकदमे दाखिल हुए हैं वो पूरी तरह से पेंडिंग पड़े हुए हैं। जैसे ही लिस्टिंग का काम शुरू होगा, मुझे उम्मीद है कि अगले हफ्ते जनवरी के सेकंड वीक में हमारा मुकदमा सुनवाई के दौर पर आएगा। मैं पुनः आप लोगों से यही निवेदन करूंगा कि BED वाले सभी भाई बहन जागें और जो लोग ये कह रहे हैं कि BED में सीधी भर्ती नहीं है, BED वालों के लिए परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में सीधी भर्ती नहीं है, मैं उनको पुनः मैं बता देना चाहता हूँ कि सरकार कहीं ना कहीं रास्ता बना के रखी है, बस उस रास्ते को सही तरीके से पालन कराने के लिए BED का सभी भाई बहन खड़ा हो, क्योंकि सरकार उसी बीसवें और उन्नीसवें रूल में जो 50 परसेंट सीधी भर्ती 50 परसेंट प्रमोशन का रास्ता था, चाहे वो गणित विज्ञान के अभ्यर्थियों के लिए हो, चाहे वो कला के अभ्यर्थियों के लिए हो, सबके लिए रास्ते ज़रूर बंद थे। लेकिन वहीं सरकार ये भी कह रही है कि अगर एलिजिबल कैंडिडेट मिलते हैं तो प्रमोशन होगा, एलिजिबल कैंडिडेट न मिलने पर रूल 15 की भांति सीधी भर्ती है। अगर ये उत्तर प्रदेश सरकार अनएलिजिबल लोगों से प्रमोशन कर रही है तो ये पूरी तरह से गलत है, क्योंकि प्रमोशन में एलिजिबिलिटी की बात की गई है। बीटीसी के अभ्यर्थियों को ला करके सिक्स टू एट में प्रमोशन कर दिया जा रहा है, विदाउट टेट वालों का प्रमोशन किया जा रहा है, क्योंकि प्रमोशन की दो अर्हताएं हैं, एक पाँच वर्ष का अनुभव और दूसरा पदोन्नति में टेट। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि सरकार बीटीसी के अभ्यर्थियों का सिक्स टू एट में ला करके प्रमोशन कर रही है, ये सबसे बड़ा गलत काम है। ये सारी चीज़ें रुकेंगी, बीटीसी वन टू फाइव में ही रहेगा, इसके लिए भी हमारी तैयारी चल रही है। लेकिन सबसे पहले हम बेसिक शिक्षा नियमावली को चैलेंज करवाते हुए इसके बाद इसी प्रमोशन में हम बीटीसी के अभ्यर्थियों को भी रोकने का काम करेंगे। लेकिन ये सारी चीज़ें हों, BED के सभी अभ्यर्थी अब यह मूड बना लें कि हमें सीनियर बेसिक स्कूल अर्थात परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालयों में जो इकतालीस हज़ार प्रमोशन चल रहा है, उस इकतालीस हज़ार प्रमोशन में हमें सीधी भर्ती मिलनी चाहिए।